आज मैं आप लोग को मचली बनाने का बहुत ही अच्छा तरीका बताऊंगा कि आप कैसे मचली बनाएं यादि आपके पास सौर्सो पाउडर पिशा हुआ नहीं है आप बाहर रहते हैं आप सिल्फ बनाना चाहते हैं तो कैसे बनाएंगे टमाटर ले लेंगे, अधरक ले लेंगे, धनिया पत्ता ले लेंगे, उसके बाद आप सुन्दरम का या किसी भी MDH का सरसो मसाला ले लेंगे, मचली मसाला ले लेंगे, सुन्दरम का सरसो पाउडर में ले लिया हूँ, चुकि मेरे पास ज्यादा संक्यान है, उसको पानी में दालके फुला देंगे ठीक है अपने पास नमक रख रहेंगे हल्दी रखेंगे लहसुन तो आप लोग अच्छा कर लेंगे इसको पेष्ट बना लेंगे या पेष्ट खरीच सकते हैं उसके बाद मचली को अच्छा तरीका से दो देंगे दोने के बाद उसमें क्या करेंगे कर लाईट जादा पीना दीखाई झाले दॉणने के बाद आप हल्दी डालिएगा सरसो और शुने मचली ऑान जमक श्वादा अनुसार और झिस अनुसार से लिखा देंगे आपको जैसे इसमें करहाई में हमने डाल दिया ह। मचली को और यह चला रहे हैं आराम से एक तम अस्ते चलाना है जब थोड़ा सा पीला हो जाए कुछ हम निकाले हुए है यह निकल जाए तब आप उसको निकालेंगे और तब तक रखेंगे जब तक आपका कलर ना आ जाये मचली का और उसके बाद ग्रेवी तयार करने का भी हम असान तरीका आप लोगो बता रहा हूं कि कैसे ग्रेवी आप बनाईएगा चुकि आप बाहर रहते हैं आप अपने से मचली बनाते हैं तो किस तरीका से बना सकते हैं यहां फ्राई होने का प्रोसेस चल रहा है बग जस्ट हम बताएंगे कि ग्र एक केजी हैं तो एक सरसो पाउडर आप फूला सकते हैं उसमें सुन्द्रं का थोड़ा सा मसाला डाल के उसको फुला सकते हैं और उसके बाद लहसुन आपको प्रयाप मत्रा में होना चाहिए लहसु रहेगा तो स्वाद आएगा और धनिया पता है तो सोना पेशु हागा और उसमें जब आप ग्रेवी बनाएगा तो आपको टमाटर डालना पड़ेगा इसलिए टमाटर भी रखे और थोड़ा सा अदरक है तो और बेटर हो जाएगा और मैं जब ग्रेवी का एक अलग वीडियो बनाऊँगा किस तरीका से प्रोसेस है ये थोड़ा सा आज अलग हट के वीडियो है चुकि सरीर को स्वस्त मस्तिस के लिए आपका सरीर को स्वस्त होना बहुत जरूरी है स्वस्तिक भोजन की जिएगा तो इसलिए मसली कैसे बनाएं आप होटल में नखाए अपने से बनाकर अच्छा बना सकते हैं चलिए बहुत-बहुत धन्यवाज जैए